हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Maths Gyan में। तो आज हम आप लोगों को इंटीग्रेशन का फिर से क्वेश्चन देखेंगे और इंटीग्रेशन का आज हम लोग 33 नंबर क्वेश्चन से देखेंगे। और यहाँ से इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव है, यह ऑब्जेक्टिव आपको एग्जाम में पूछेगा ही, जैसे हो जैसे पूछेगा ही। देखिए क्वेश्चन नंबर 33 जो दिया हुआ है वह 33 में दिया हुआ है, यह एक फार्मूला होता है ना, और फार्मूला आप लोगों को हम बताए हुए थे, याद कीजिए आप लोगों को बैच में बताए होंगे हाई स्पीड फार्मूला है ना। और हाई स्पीड फार्मूला बोले हुए थे, इसको हीरो बोलते हैं, इसको हीरोइन बोलते हैं, इसको गुंडा बोलते हैं, समझ में आ रहा है। तो सीधा याद रखें, ई के पावर एक्स है, इंटू में एफ एक्स है, प्लस में एफ डैश एक्स है, इंटू में डी एक्स रहेगा ना, तो इसका इंटीग्रेशन होता है ई के पावर एक्स है इंटू एफ एक्स। हम लोग बोले हुए थे कि भाई हीरोइन भागी जाती है, हीरो और गुंडा बच जाता है ना, तो ई के पावर एक्स है इंटू में कभी बच जाएगा एफ एक्स। मतलब हमेशा ये बात आपको याद रखना है, कभी भी ई के पावर एक्स फंक्शन प्लस फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन रहता है तो वैसा कंडीशन में आंसर हो जाता है ई के पावर एक्स इंटू फंक्शन। अब जैसे क्वेश्चन नंबर 34 है और क्वेश्चन नंबर 34 में दिया हुआ है ई के power x into tan inverse x by one plus x square. तो टेन इनवर्स एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, one by one plus x square. इसका मतलब इसका आंसर कभी होगा ई के पावर एक्स है इंटू में कभी टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। अब चलिए आगे हम लोग बढ़ेंगे 35 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर कति है 35। देखिए 35 नंबर क्वेश्चन है ई के पावर एक्स है इंटू में sine x plus cos x है इंटू में कति है डी एक्स। सबसे पहला चीज़ हम लोग साइन एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन करेंगे, किसका, साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन करते थे cos x, but cos x का जो डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो वह कभी हो जाएगा साइन एक्स हो जाएगा ना। तो इसीलिए साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन कॉस एक्स होता है, बट कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन साइन एक्स नहीं होता है। तो ये फंक्शन हो गया, ये फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन, तो एक आंसर होगा ई के power x into sine x. अच्छा अब देखिए ई के power x into sine x minus cos x है, तो सबसे पहला चीज़ आपको ये दिमाग में रखना होगा ई के पावर एक्स आप प्लस में साइन एक्स आप प्लस में माइनस कॉस एक्स हम ऐसे लिख सकते हैं। तो देखिए साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन माइनस कॉस एक्स नहीं आएगा, साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन सीधा कॉस एक्स आएगा। और इसका मतलब माइनस कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो साइन एक्स आएगा। कल कि कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है साइन एक्स, अब माइनस कॉस एक्स करेंगे साइन एक्स कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स है, माइनस कॉस एक्स करेंगे तो प्लस साइन एक्स। तो इसका आंसर हो जाएगा ई के power x into minus cos x, e के power x into minus cos x, minus बाहर निकल जाएगा, अर्थात इसका डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ई के पावर एक्स है, ई के पावर एक्स है, इंटू में दिया हुआ वन बाई एक्स है, माइनस में वन बाई एक्स स्क्वायर है, इंटू में कहते डी एक्स, तो इसका आंसर हो जाएगा ई के पावर एक्स है इंटू में कितना वन बाई एक्स, ई के पावर एक्स है इंटू में कभी हो जाएगा वन बाई एक्स, ई के पावर एक्स है इंटू में क्या हो जाएगा वन बाई एक्स। अब देखिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन, अड़तीस, ई के पावर एक्स है कॉट एक्स है प्लस में दिया हुआ है लॉग साइन एक्स, कभी दिया हुआ है कॉट एक्स है इंटू में कभी दिया हुआ है लॉग साइन एक्स। देखिए कॉट एक्स का डिफरेंशिएशन होता है माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, इसका मतलब इसका करने पर ये तो आएगा नहीं, इसका मतलब लॉग साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कीजिए चैन रूल पर, तो लॉग एक्स के वन बाई एक्स तो one by sine x, sine x के कॉस एक्स तो cos by sine cot x. इसका मतलब होता है लॉग साइन एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे तो कॉट एक्स आ जाएगा, इसका मतलब इसका आंसर ई के power x into log sine x. अब देखिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन, ई के पावर एक्स इंटू में टेन एक्स है माइनस लॉग कॉस एक्स है, तो भाई जैसे ही लॉग कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन कीजिएगा तो टेन एक्स आ जाएगा, अर्थात इसका आंसर हो जाएगा ई के power x into minus log cos x, e के power x into minus log cos x, minus बाहर निकल जाएगा, है ना। लॉग कॉस एक्स इसमें आंसर नहीं दिया हुआ, इसका मतलब इसमें कोई भी आंसर सही नहीं होगा, ठीक है, ये सारा का सारा आंसर गलत है, है ना। इसका जो आंसर होगा ई के power x into minus log of cos x, यही आंसर होगा, बट ये आंसर नहीं दिया हुआ कि मतलब चारों आंसर गलत है, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़िए, चालीस में दिया हुआ ई के पावर एक्स इंटू में tan x plus log sec x, log sec x का डिफ्रेंसिएशन कीजिएगा, किसका डिफ्रेंसिएशन कीजिएगा, लॉग सेक एक्स का, तो आपको टेन एक्स आ जाएगा, इसका मतलब आंसर हो जाएगा ई के power x into log sec x, इसमें भी आंसर मिस्टेक हो गया है, ई के पावर एक्स इंटू में कभी हो जाएगा लॉग सेक एक्स, समझ रहा है ना। अब चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन, इकतालीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है ई के पावर एक्स इंटू में सेक एक्स आई इंटू में one plus tan x, sec x से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो हो जाएगा ई के पावर एक्स आ सेक एक्स से जैसे ही मल्टीप्लाई कीजिएगा तो सेक एक्स आ प्लस में कभी हो जाएगा sec x I into tan x, तो भाई सेक एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है sec x into tan x, तो ई के पावर एक्स इंटू में कभी हो जाएगा सेक एक्स आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर बयालीस, क्वेश्चन नंबर कति है बयालीस, बयालीस नंबर क्वेश्चन है ई के पावर एक्स इंटू में one plus log x by x. देखिए इसको अलग अलग कर दीजिएगा, जैसे ही अलग अलग कीजिएगा तो हो जाएगा वन बाई एक्स आप प्लस में कितना हो जाएगा x log x by x into में डी एक्स, एक्स एक्स कट जाएगा तो लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो वन बाई एक्स ना हो जाएगा, अर्थात हो जाएगा ई के power x into log x. अब देखिए तैंतालीस नंबर क्वेश्चन, तैंतालीस नंबर क्वेश्चन को भी अलग अलग आप कर दीजिए, तो ई के पावर एक्स दिया हुआ है कथी साइन एक्स प्लस में कथी दिया हुआ है कॉस एक्स बट्टा में कथी है कॉस स्क्वायर एक्स है इंटू में डी, अलग अलग कर दीजिए तो ई के पावर एक्स है यहाँ पे क्या हो जाएगा साइन एक्स बट्टा में कथी हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स बट्टा में फिर कथी हो जाएगा कॉस एक्स आ बट्टा में कथी हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स इंटू में डी एक्स, तो ई के power x sine by cos square x है ना, तो sine by cos tan x है, टेन एक्स है इंटू में क्या हो जाएगा सेक एक्स है, एगो कॉस से एगो कॉस कट जाएगा, कॉस ऊपर जाएगा तो सेक एक्स। अब ये बताया सेक एक्स और sec x into tan x, अर्थात ई के power x into sec x हो जाएगा, ई के power x into sec x हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा। अब देखिए चवालीस नंबर क्वेश्चन, इसको सब्जेक्टिव में भी हम आपको बताए हुए थे, है ना, सब्जेक्टिव में जाके देख लीजिएगा इसका वीडियो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ई के power x into one plus sine x by one plus cos x into में डी एक्स, इसको अलग अलग कर दीजिएगा तो इसका आंसर आ जाएगा ई के power x into tan x by two, e के पावर एक्स इंटू में tan x by two, E answer आ जाएगा। ई के पावर एक्स आई इंटू में tan x by two answer आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है ऑब्जेक्टिव के लिए, समझिएगा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। देखिए 45 नंबर है कथी, एक्स स्क्वायर प्लस वन बट्टा में कथी है एक्स प्लस वन के होल स्क्वायर आई इंटू में ई के power x into d x. चलिए हम इसको थोड़ा सा पेज पर बना लेते हैं। देखिए समझिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए पैंतालीस, चवालीस नंबर क्वेश्चन, चवालीस नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है जो यहाँ पे इतना क्वेश्चन लिख दिए। अब, अब काम क्या कीजिएगा जो समझिए, सबसे पहला एक्स स्क्वायर प्लस वन है ना, तो इसको आप ऐसे लिख दीजिए एक्स स्क्वायर माइनस वन और फिर प्लस वन और प्लस वन, मतलब हम इसमें वन घटा दिए और वन क्या कर दिए जोड़ दिए। अब बट्टा में कितना हो जाएगा एक्स प्लस वन के कथी होल स्क्वायर आई इंटू में कथी ई के power x into d x. देखिए अब क्या कीजिएगा, आई भाई एक्स स्क्वायर माइनस वन है तो इसको ऐसे लिख दीजिए एक्स प्लस वन आई इंटू एक्स माइनस वन, एक वन वन कथी हो जाएगा प्लस में टू, वन वन प्लस में कथी टू आ बट्टा में कथी हो जाएगा एक्स प्लस वन के होल स्क्वायर आई इंटू में ई के पावर एक्स इंटू में कथी डी एक्स। ठीक है, अब अलग अलग कर दीजिए, जैसे ही अलग अलग कीजिएगा तो एक्स प्लस वन इंटू में एक्स माइनस वन बट्टा में कथी एक्स प्लस वन के होल स्क्वायर प्लस में two by x plus one के होल स्क्वायर आई इंटू में ई के power x into d x. एगो से वो क्या हो जाएगा कट जाएगा, तो आ जाएगा x minus one by x plus one आ plus में कथी two by x plus one के कथी होल स्क्वायर आई इंटू में ई के power x into d x. देखो समझो समझो, इसको जैसे ही हम लोग डिफ्रेंसिएशन करेंगे x minus one by x plus one का डिफ्रेंसिएशन कीजिएगा तो इसका आ जाएगा two by x plus one के होल स्क्वायर, का मतलब ये फंक्शन हो गया, आई फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन हो गया। यह सब्जेक्टिव में भी क्वेश्चन डाल सकता है, ठीक है, इसीलिए इसको हल्का में लेके मत चलिएगा, समझ रहे हैं ना। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ई के पावर एक्स आई इंटू में x minus one by x plus one, e के power x into x minus one by x plus one. अब देखिए छियालीस नंबर क्वेश्चन भी आप लोगों को हम सब्जेक्टिव में बताए हुए हैं, एकरा लिख दीजिएगा x by x plus one के होल स्क्वायर आई इंटू ई के power x into d x. One जोड़ दीजिएगा, वन घटा दीजिएगा, इसको अलग अलग कर दीजिएगा तो इसका जो आंसर हो जाएगा ई के पावर एक्स आई इंटू में एक्स प्लस वन, अर्थात इसका सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आप लोगों को सबको फार्मूला याद होगा सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का answer one by A square plus x square का formula one by A tan inverse x by A, one by A square minus x square के फार्मूला आपको याद होगा one by two A log A plus x by A minus x होता है ना। अब चलिए देखिए तो हो जाएगा कहते one by two a log a plus x by a minus x, B answer हो जाएगा। One by x square minus a square, इसका आंसर होगा वन बाई टू ए, एक आंसर तो यहाँ पे दिए दिया one by two a log x minus a by x plus a, one by two a log x minus a by x plus a, B answer हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए पचास, one by root under a square minus x square को हो जाएगा sine inverse x by a. अब देखिए बा यानी इक्यावन के बाद सीधा बावन है यहाँ पे क्वेश्चन, यहाँ पे d x by x square plus में कहते हैं सोलह, तो एक्स स्क्वायर प्लस में सिक्सटीन है, तो हम लोग एक्स स्क्वायर प्लस सोलह को लिख सकते हैं एक्स के स्क्वायर प्लस में चार के स्क्वायर, तो one by four I into में tan inverse x by four, B answer हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तिरपन, और क्वेश्चन नंबर तिरपन प्रॉपर्टी से है, ए से लेके बी तक है, f x into d x है, तो भाई इसका इंटीग्रेशन कीजिएगा तो कैपिटल एफ एक्स आई ए से लेके बी तक upper limit minus lower limit, तो हो जाएगा f b minus f a, इसका आंसर हो जाएगा थी f b minus f a. चौवन नंबर क्वेश्चन है x into d x zero से वन तक, तो एक्स का integration x square by two और जीरो से लेकर वन तक डालिएगा तो एक बार अपर लिमिट, तो वन के square by two minus zero के स्क्वायर बाई टू, अर्थात इसका आंसर हो जाएगा वन बाई टू। कितना आंसर हो जाएगा वन बाई टू। अब चलिए क्वेश्चन नंबर पचपन, ई के पावर एक्स का इंटीग्रेशन सब आदमी को पता है, ई के power x upper limit zero से वन तक, मतलब लिमिट दिया हुआ जीरो से वन, तो ई के पावर जीरो माइनस ई के सॉरी ई के पावर वन माइनस ई के पावर जीरो, तो ई के पावर जीरो का वैल्यू वन होता है, तो ई माइनस वन एक आंसर हो जाएगा। अब बाद दिया हुआ है एक्स इंटू ई के पावर एक्स, तो पहले इसका काम क्या कीजिएगा, you into we पर तोड़िएगा, एक्स इंटू ई के पावर एक्स इंटू वन है ना, तो इसको पहले तोड़ दीजिए you into we पर। देखिए एक्स इंटू ई के पावर एक्स है, इंटू में कथी है डी एक्स है, हम इसको पहले क्या करेंगे you into we पर तोड़ेंगे, कथी पर तोड़ेंगे you into we पर। तो you into we पर जैसा ही तोड़िएगा तो सबसे पहला चीज हो जाएगा एक्स को छोड़ेंगे, ई के पावर एक्स का इंटीग्रेशन, फिर एक्स का डिफरेंशिएशन, ई के पावर एक्स का इंटीग्रेशन है, इस पूरा के हो जाएगा होल इंटीग्रेशन। तो एक्स आई के पावर एक्स का इंटीग्रेशन ई के पावर एक्स है, एक्स का डिफरेंशिएशन होता है वन, आई के पावर एक्स का इंटीग्रेशन ई के पावर एक्स है, इंटू में कभी हो जाएगा डी एक्स। तो एक्स इंटू ई के पावर एक्स है, वन में ई के पावर एक्स से गुना करेंगे तो ई के पावर एक्स, ई के पावर एक्स का इंटीग्रेशन ई के पावर एक्स। आ कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से लेके वन तक। क्वेश्चन में कभी है जीरो से लेके वन तक। चलिए पहले वन डाल देते हैं, तो वन इंटू ई के पावर वन माइनस ई के पावर वन, और लोअर लिमिट जीरो, तो जीरो इंटू ई के पावर जीरो माइनस ई के पावर जीरो, तो ई हो जाएगा ई माइनस सी और माइनस ई जीरो में ई के पावर जीरो से गुना करेंगे इधर जीरो हो जाएगा, आई हो जाएगा माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस वन इसका आंसर हो जाएगा। कितना आंसर हो जाएगा, प्लस वन इसका आंसर हो जाएगा।
गोरा तुम्ही काय लागेल?
एक मिनट, वन डालिएगा ना, तो वन डालिएगा तो हो जाएगा वन इंटू ई के पावर वन माइनस ई के पावर वन जीरो, जीरो डालिएगा तो जीरो इंटू ई के पावर जीरो माइनस, हाँ ठीक है, minus minus plus one answer होगा, लेकिन यहाँ पे आंसर मिस्टेक है, वन आंसर होगा, वन वन कोनो में आंसर होना चाहिए। देखिए जीरो से लेके वन तक है, ई के पावर एक्स बाई टू है, जीरो से लेके वन तक है, ई के पावर एक्स बाई टू है, समझ रहा है ना, जीरो से लेके वन तक है, ई के पावर एक्स बाई टू है, तो ई के पावर एक्स बाई टू का इंटीग्रेशन ई के power x by two into one by two, आ जीरो से वन तक ई टू ऊपर जाएगा तो टू इंटू ई के power x by two zero से लेकर वन तक, upper limit minus lower limit डाल दीजिए, तो पहले हम लोग डालेंगे वन, तो ई के पावर हो जाएगा, सॉरी जीरो से लेकर वन तक है ना, तो ई के पावर वन बाई टू आ माइनस में हो जाएगा ई के पावर जीरो बाई टू, अर्थात हो जाएगा टू इंटू ई के पावर वन बाई टू आ माइनस एक वैल्यू कितना हो जाएगा वन। इसका आंसर ये हो जाएगा, इसमें भी आंसर में मिस्टेक दिया हुआ है ना, तो जीरो से लेकर टू तक इसका लिमिट होगा, तो जीरो से लेकर दो तक जैसे ही होगा ना, तो हम लोग जैसे ही दो डालेंगे तो दो बट्टा दो तो ई माइनस वन आंसर आ जाएगा, समझ जाए, टू इंटू ई के पावर वन माइनस जीरो से लेकर दो तक लिमिट होगा इसका, जीरो से लेकर दो तक, तो इसका आंसर हो जाएगा टू इंटू ई के पावर वन। अब अंठावन number question, one by one plus x square, तो इसका इंटीग्रेशन होता है tan inverse x, upper limit minus lower limit डालिएगा तो हो जाएगा tan inverse root three minus tan inverse zero, root three tan में कितना मान होता है पाई बाई थ्री का, तो इसका आंसर हो जाएगा पाई बाई थ्री। अच्छा देखिए क्वेश्चन नंबर उनसठ जो है जीरो से लेके पाई बाई फोर तक है, टेन स्क्वायर एक्स इंटू में डी, टेन स्क्वायर एक्स का आप लोग इंटीग्रेशन कीजिएगा तो आप लोगों को पता होगा इसका आंसर होता है टेन एक्स माइनस एक्स। कहाँ से कहाँ तक दिया हुआ है, जीरो से लेके कहाँ तक पाई बाई फोर तक। चलिए पाई बाई फोर डाल दीजिए, तो पाई बाई फोर डालिएगा तो tan pi by four minus में कथी पाई बाई फोर, और जीरो डालिएगा तो टेन जीरो और माइनस में कथी जीरो, ये तो दोनों जीरो हो जाएगा, एक answer one minus pi by four हो जाएगा, one minus pi by four हो जाएगा। अब देखिए रूट एक्स का इंटीग्रेशन, तो रूट एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है टू बाई थ्री आ एक्स के पावर थ्री बाई टू है, कहाँ से कहाँ तक है चार से लेके नौ तक। पहले अपर लिमिट डाल दीजिएगा, तो दो से लेके तीन तक अपर लिमिट नौ डालिएगा तो नौ के पावर तीन बट्टा दो माइनस चार के पावर तीन बट्टा दो। देखिए आज इस टाइप के क्वेश्चन में बहुत सारा लड़का मिस्टेक करता रहता है, तो बता दें नौ को पहले आप ऐसे लिख दीजिएगा, नौ को लिख दीजिएगा तीन के स्क्वायर के पावर तीन बट्टा दो और माइनस दो के स्क्वायर के पावर तीन बट्टा दो, दो से दो कट जाएगा, दो से दो, तीन के पावर तीन तो हो जाएगा कति सत्ताईस है ना, तो सत्ताईस और माइनस में हो जाएगा दो के पावर तीन तो कति आठ, सत्ताईस में से आठ जाएगा तो कितना बचेगा उन्नीस, उन्नीस दूना अड़तीस बट्टा तीन आंसर हो जाएगा। इसका जो आंसर आएगा यह रूट का यह अड़तीस बट्टा तीन आंसर आएगा, लेकिन मिस्टेक से इसमें आंसर गलती दे दिया। इसका, इसका जो आंसर आएगा वह अड़तीस बट्टा में कथी आ जाएगा तीन आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब चलिए इकसठ नंबर क्वेश्चन है, एक्स के power five into d x, x के पावर फाइव का इंटीग्रेशन एक्स के पावर कितना हो जाएगा सिक्स बाई सिक्स, अपर लिमिट कहाँ है, ए से लेके बी तक, तो इसमें हो जाएगा बी के पावर सिक्स माइनस ए के पावर सिक्स आ बाई सिक्स, बी आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बासठ चलिएगा तो one by one plus x square into में डी एक्स है, तो एक integration tan inverse x zero से लेके इन्फिनिटिव तक, इन्फिनिटिव टेन में केकर मान होता है नब्बे के, तो हो जाएगा एक answer pi by two, pi by two answer हो जाएगा। देखिए कोई भी चीज़ का डिफ्रेंसिएशन कीजिए आप फिर इंटीग्रेशन कीजिए तो उसमें कोई बदलाव नहीं होता है, अर्थात इसका आंसर एफ एक्स ही हो जाएगा। देखिए या तो इंटीग्रेशन करके डिफ्रेंसिएशन कीजिए या डिफ्रेंसिएशन करके इंटीग्रेशन कीजिए, वैसा में कोई बदलाव नहीं होता है, अर्थात उसका जो आंसर रहेगा ना वही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका एफ एक्स आंसर हो जाएगा, इसका जो आंसर आ जाएगा वह कथी आ जाएगा, एफ एक्स आ जाएगा, सीधा एफ एक्स आंसर आ जाएगा। देखिए अब फिर यहाँ पे लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन होगा फिर इंटीग्रेशन होगा, तो इसका आंसर लॉग एक्स ही हो जाएगा। अब देखिए d x by one plus x square zero से लेके वन तक, तो भाई इसका answer tan inverse x one डाल दीजिएगा, पाई बाई फोर एक आंसर आ जाएगा, पाई बाई फोर इसका आंसर आ जाएगा। कॉस एक्स है जीरो से लेके पाई बाई टू तक है, कॉस एक्स का इंटीग्रेशन होता है sine x, upper limit minus lower limit डालिएगा, इसका आंसर कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। देखिए सड़सठ नंबर क्वेश्चन है डी एक्स बाई एक्स है ना, तो d x by d x x का इंटीग्रेशन कितना होता है log x, upper limit minus lower limit डाल दीजिएगा तो इसका आंसर आ जाएगा log four minus log two, log m minus log n के formula log m by n, तो चार बट्टा दो, तो दो से दो कट जाएगा तो लॉग टू इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है जीरो से पाई बाई टू और sine cube x into cos x, जैसा ही साइन को टी मानेंगे तो कॉस एक्स कट जाएगा, तो इसका जो इंटीग्रेशन आ जाएगा वो आ जाएगा sine four x by four, और कहाँ से कहाँ तक, जीरो से पाई बाई टू तक। अब upper limit minus lower limit कीजिएगा तो एक आंसर वन बाई फोर आ जाएगा, इसका आंसर कितना आ जाएगा वन बाई फोर। अब देखिए उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है टेन इनवर्स एक्स के whole square by one plus x square है, इंटू में कर दिया डी है। हम टेन इनवर्स एक्स को अगर जे टी मानेंगे तो one plus x square cancel हो जाएगा, अब टी स्क्वायर बचेगा, अर्थात हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स के होल क्यू बट्टा में कभी हो जाएगा थ्री, एक्स के जगह पर यहाँ पे वन होना चाहिए, ये गलती दे दिया हुआ है, समझ रहे हैं ना, एक्स के जगह पर यहाँ पे कभी होना चाहिए वन, तब ना यानी होता है आंसर। तो यहाँ पे वन डाल लेंगे तो हो जाएगा पाई बाई फोर, तो पाई बाई फोर के होल क्यू हो जाएगा तो हो जाएगा आपको कितना पाई क्यू, अब बट्टा में चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ, बट्टा में तीन, अर्थात इसका आंसर हो जाएगा पाई क्यू बट्टा एक सौ बिरानवे, पाई क्यू बट्टा में कथी एक सौ बिरानवे। इसका जो आंसर आएगा पिछला क्वेश्चन का वो आ जाएगा पाई क्यू बट्टा एक सौ बिरानवे। अब चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है मोड एक्स माइनस दो से लेके दो तक। तो आप लोगों को पता होगा कि मोड एक्स को हम लोग पहले माइनस एक्स के लिखेंगे, जी माइनस दो से लेके जीरो तक, आप फिर लिखेंगे एक्स इंटू डी एक्स और जीरो से लेके कहाँ तक दो तक। एक इंटीग्रेशन करेंगे तो minus x square by two minus दो से लेके जीरो तक, और फिर एक इंटीग्रेशन करेंगे तो x square by two zero से लेके दो तक। तो ये तो जीरो के स्क्वायर है, माइनस हो जाएगा जीरो के स्क्वायर बट्टा दो आ माइनस माइनस दो के स्क्वायर बट्टा दो, आप प्लस में फिर हो जाएगा दो के स्क्वायर बट्टा दो माइनस जीरो का, तो यही से दो आएगा, यही से दो आ जाएगा, अर्थात इसका आंसर चार आ जाएगा। अब देखिए इकहत्तर नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, जीरो से लेके ए तक का f x into d x, तो भाई इसका जो इंटीग्रेशन आ जाएगा वह आ जाएगा f a minus x into d x. Properties property चौथा या पांचवा में पढ़े होइएगा आप लोग, है ना, जहाँ पे एक्स रहता है वहाँ पे हम लोग अपर लिमिट माइनस एक्स डाल देते हैं, तो जीरो से लेके ए तक का f a minus x into d x. बहत्तर नंबर क्वेश्चन आप लोगों को सब्जेक्टिव में जाके एक क्वेश्चन बना दिए हुए हैं, इसका आंसर जीरो हो जाएगा, क्योंकि इसको आई मान के करा इक्वेशन फर्स्ट मान लीजिएगा, जैसे ही इक्वेशन फर्स्ट मानिएगा और उसके बाद प्रॉपर्टी डाल दीजिएगा एक्स के जगह पर अपर माइनस एक्स, तो इसका आएगा आंसर जीरो आ जाएगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन का आंसर कथी आ जाएगा, पाई बाई फोर। चौहत्तर का भी आंसर कथी आ जाएगा, पाई बाई फोर। और चौहत्तर जो तिहत्तर तिहत्तर डबल हो गया है, अब चौहत्तर का जो आंसर आएगा वह आ जाएगा ए बाई टू। ऐसा क्वेश्चन में हम लोग बोले हुए थे ना कि सीधा आंसर आ जाएगा अपर लिमिट बाई टू, तो इसका आंसर आ जाएगा ए बाई टू। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन का भी आंसर आ जाएगा कथी, पाई बाई फोर। चलिए देखिए छिहत्तर नंबर में क्या कीजिएगा, सबसे पहले इसको अलग अलग कर दीजिएगा। जैसे ही आप अलग अलग कीजिएगा तो इसका जो आंसर आ जाएगा या पाई आंसर आ जाएगा, समझ रहे हैं? नहीं तो इसको हम थोड़ा सा बना दें, बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहले इसको आप अलग अलग कर देते हैं, तो अलग अलग कीजिएगा तो x cube into d x कितना हो जाएगा, x cube into d x minus pi by two से प्लस पाई बाई टू तक है, फिर हो जाएगा प्लस में कथी tan cube into d x, फिर कथी हो जाएगा माइनस पाई बाई टू से लेके प्लस पाई बाई टू तक, फिर प्लस में हो जाएगा x cos x x cos x into d x minus pi by two से प्लस पाई बाई टू तक, फिर प्लस में हो जाएगा कथी one into d x minus pi by two से प्लस पाई बाई टू। देखिए इसका भी आंसर जीरो हो जाएगा क्योंकि यह ऑड फंक्शन है, इसका भी आंसर जीरो हो जाएगा ऑड फंक्शन, इसका भी आंसर जीरो, लेकिन वन से पता नहीं चलता है कि ऑड है कि इवन है, तो एक पहले इंटीग्रेशन कीजिए, तो वन का integration x minus pi by two से प्लस पाई बाई टू तक, upper limit minus lower limit कर दीजिएगा तो इसका आंसर कथी आ जाएगा पाई। इसका जो आंसर आ जाएगा वह पाई आंसर आ जाएगा, पाई। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन का आंसर पाई आ जाएगा। सतहत्तर का जो आंसर आएगा वह जीरो आ जाएगा, जीरो आ जाएगा आंसर सतहत्तर का। अठहत्तर में दिया हुआ if f x is odd function then इतना बराबर, तो जीरो आंसर हो जाएगा, है ना। माइनस ए से लेके ए तक f x into d x रहता है तो इसका आंसर का दिया आएगा जीरो, जब ऑड फंक्शन होगा। अब यहाँ पे दिया हुआ एफ माइनस एक्स बराबर माइनस एफ एक्स, तो ये भी तो ऑड फंक्शन का डिफिनीशन है ना, तो इसका भी आंसर जीरो आएगा। अब देखिए अल्फा से एगो बीटा है, एगो बीटा से अल्फा है, तो इसका आंसर जीरो आ जाएगा, समझ रहा है ना। इसका आंसर का दिया जाएगा जीरो। इक्यासी में दिया हुआ है if f x is odd function तो इतना, तो ऑड फंक्शन होगा तो एक आंसर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए बेरासी नंबर क्वेश्चन का देखिए यह ऑड फंक्शन है तो इसका भी आंसर का दिया आएगा जीरो आएगा।
तो आज हम लोग अगला जो क्वेश्चन सब है वह थ्री डी वेक्टर का क्वेश्चन है। तो आज के हम लोग वीडियो में इंटीग्रेशन का आप लोग को वीडियो बताया है। अगर तो इसमें से कोई भी अगर जो क्वेश्चन में दिक्कत होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर कमेंट कीजिए। और आज के वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।